पंजाब के इस समय जो चुनाव है इसको आप तीन तरीके से देख सकते हैं, सेंटिमेंट, मैथमेटिक्स और सोशल आइडेंटिटी।
जी। जी। ओके।
सेंटिमेंट इस समय आम आदमी पार्टी के साथ लग रहा है, जैसा कि सब पैनलिस्ट कह रहे हैं और जो ओपिनियन पोल्स भी कह रहे हैं। लेकिन सेंटिमेंट को वोट में तब्दील करना एक अलग चीज है और अभी उसमें एक महीना है, लेकिन इस समय सेंटिमेंट के आधार पर आम आदमी पार्टी आगे लग रही है। और उसमें सेंटिमेंट में एक और चीज जुड़ जाती है कि एक एंटी इस्टेब्लिशमेंट सेंटिमेंट लग रहा है मुझे।
ओ।
Pro Aam Aadmi Party sentiment equals anti establishment sentiment की जो एस्टैब्लिशमेंट की पावर्स रही हैं अभी तक पंजाब में, वो वो डिलीवर नहीं कर पाई हैं जो पंजाब जिसका हकदार था।
जी।
और अब वो एक दिल्ली में एक एग्जाम्पल देख रहे हैं। मुझे ये 2014 के चुनाव लग रहा है जहां पे, या 14 के बाद जितने भी राज्यों के चुनाव हुए कि MODI जी का चेहरा दिखाकर राज्यों के चुनाव लड़े गए, वैसे ही केजरीवाल जी का चेहरा दिखाकर और केजरीवाल जी का मॉडल ऑफ गवर्नेंस दिखाकर पंजाब में चुनाव लड़ा जा रहा है।
जी। जी।
तो सेंटिमेंट एक आम आदमी पार्टी की तरफ साफ-साफ मुझे बनता हुआ दिख रहा है और ये डेटा भी बता रहा है और जो कि अभी हमारे वरिष्ठ पत्रकार लोग बता रहे हैं कि फील्ड पर भी कुछ ऐसा ही है।
जी।
मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स में मुझे लगता है आम आदमी पार्टी बैकफुट पे है। कारण ये है कि देखिए, जब भी मल्टी कॉर्नर फाइट होती है तो जो एंटी इनकम्बेंसी वोट है वो छिटकने के चांसेस होते हैं। तो जो वोट कांग्रेस से छिटक कर आम आदमी पार्टी को जाना चाहिए था, अगर ये किसान मोर्चा, अगर bjp और अमरिंदर सिंह साहब की पार्टी, अगर शिरोमणि अकाली दल अच्छा परफॉर्म करते हैं तो वो एंटी इनकम्बेंसी वोट को अपने आपस में स्प्लिट करेंगे।
जी।
उदाहरण के तौर पर एक जो बहुत बड़ा एडवांटेज शिरोमणि अकाली दल का सालों साल से रहा है कांग्रेस के ऊपर, वो रहा है जट सिख वोट का।
बिल्कुल।
तो इस बार जो जट सिख वोट कांग्रेस से छिटक कर दूर, कांग्रेस से दूर जा रहा है, अगर शिरोमणि अकाली दल कुछ इलाकों में जैसे कि वेस्टर्न मालवा और माझा में यहाँ पे थोड़ा सा भी अच्छा करती है तो जो वोट आम आदमी पार्टी को जाना चाहिए था वो शिरोमणि अकाली दल को चला जाएगा। और first past the post system में इसमें एडवांटेज कांग्रेस को हो सकता है।
जी।
सिमिलरली अगर अपर कास्ट हिंदू वोट, जो कि मैम कह रही हैं, शहरों में bjp की तरफ जाता है, तो अगर वो एंटी इनकम्बेंसी, क्योंकि वो सारा वोट पिछली बार कांग्रेस को गया था, तो अगर वो वोट कांग्रेस से छिटक रहा है, उसका ऑटोमेटिक बेनिफिशियरी इस बार आम आदमी पार्टी को होना चाहिए था एक टू वे फाइट में, लेकिन एक मल्टी कॉर्नर फाइट में वो वोट स्प्लिट हो सकता है, ऐसे में कांग्रेस को फायदा हो सकता है।
जी। जी।
तो ये मैथमेटिक्स मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी के अगेंस्ट जा रही है।
जी।
अब बात करते हैं सोशल आइडेंटिटी की, और यहां पर हालांकि कांग्रेस को एडवांटेज है, लेकिन वो उसको मुझे लगता नहीं एक्सप्लॉइट कर पा रही है।
हम्म।
कि देखिए आप पंजाब को तीन खांचों में बांट दीजिए। सिंपलिस्टिकली बता रहा हूं मैं, इसमें और भी नुआंसेस हैं, लेकिन सिंपलिस्टिकली जट सिख, दलित और एक जो नॉन दलित हिंदू समाज है, ठीक। आप इन तीनों में से किन्हीं दो को साध लीजिए और आप चुनाव जीत सकते हैं।
हम्म।
कांग्रेस के पास इन तीनों ही सेक्शंस के लीडर्स हैं, सिद्धू साहब हैं, जाखड़ साहब हैं और चन्नी साहब हैं, लेकिन वो एक दूसरे के साथ नहीं काम कर रहे हैं, ऐसा लग नहीं रहा है।
जी।
तो हालांकि कांग्रेस के पास इसमें एडवांटेज हो सकती थी, लेकिन वो मुझे एडवांटेज एक्सप्लॉइट करते हुए नहीं दिख रहे हैं। तो इसी वजह से ये चुनाव मुश्किल है कॉल कर पाना इस बार, क्योंकि इतने सारे फैक्टर्स हैं और सारे के सारे फैक्टर्स एक दूसरे को कैंसिल आउट भी कर सकते हैं। तो अंत में कौन सा फैक्टर क्लिक कर जाएगा और किसको एडवांटेज दे जाएगा, ये कहना अभी इस समय मेरे लिए बहुत मुश्किल है। और जो ओपिनियन पोल्स भी आ रहे हैं वो काफी फाइट क्लोज बता रहे हैं, हालांकि वो भी आम आदमी पार्टी को एज they रहे हैं। मैं फिर यही कहूंगा, एज को वोट में कन्वर्ट करना, जैसे कि हमने बिहार में देखा, एक अलग ही बात है। तो अगर तो ऐसी सिचुएशन में वोट भी ऐसे पड़ते हैं जैसे कि अभी ओपिनियन है, तो आम आदमी पार्टी हमें आगे दिख रही है। लेकिन अभी एक महीना है और अभी काफी पानी बहना बाकी है, जैसा कि आपने कहा पंजाब की नदियों में, तो ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि आगे क्या होता है। और अभी कांग्रेस का तो प्रोजेक्शन भी नहीं आया है चीफ मिनिस्टर फेस का, हालांकि जो उनका ट्वीट आया था कुछ दिन पहले, उससे ऐसा लग रहा था कि चन्नी साहब प्रोजेक्ट हो गए हैं, लेकिन कोई फॉर्मल अनाउंसमेंट नहीं आई है। तो ये ये सब डायनामिक्स है मेरे हिसाब से जो अभी प्ले आउट करेंगे अगले कुछ समय में।